यह जो question है, he does mistakes, ऐसे question अगर आप देखोगे, तो SAC के various examinations में 6 से 7 बार मैंने count किया, minimum 6 से 7 बार आ चुका है, question है, he does mistakes, generally ऐसे questions को हम कहते है, collocation के error, कौन से word के साथ कौन सा शब्द होना चाहिए, उसी सही error, तो जब भी आप mistake की बात करते हैं, गलती, गलती करने के लिए, या तो make का प्रयोग करें, या फिर आप commit का प्रयोग करें, गलती करने को make या commit कहते हैं, गलती करने के लिए कभी भी does या do का प्रयोग नहीं करते हैं, क्योंकि do does का प्रयोग हमेशा ही, किसी कारे को करने के लिए करते हैं, और गलती करना कोई कारे करना नहीं होता है, तो इसल जब भी मिस्टेक करने की बात हो तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ